हेलो एवरीवन, आज हम सिक्स्थ क्लास की सामाजिक विज्ञान की कार्य पुस्तिका में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन भाग एक का अध्याय एक, विविधता की समझ को अच्छे से हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को भी प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो देखिए, एक बार देखते हैं अध्याय एक, विविधता की समझ, और इसमें यहाँ पर दिया है कि तुम कक्षा में हर बच्चे को पहचान लेते हो। अधिकतर बच्चों के नाम भी अलग-अलग होते हैं, इसी तरह इनकी पसंद भी अलग-अलग होती है। कक्षा में बच्चों की लंबाई भी कम ज़्यादा होती है। किसी के कान बड़े तो किसी की आंखें बड़ी, किसी को लाल रंग पसंद तो किसी को पीला, किसी को खाने में चावल पसंद है तो किसी को बाजरे की रोटी सरसों का साग। देखा ना तुमने कक्षा में कितनी अलग-अलग तरह के बच्चों का सामंजस्य है। इसी तरह हमारे आसपास देश विदेश में भी रहने को लेकर, जाति को लेकर, धर्म को लेकर तथा पहनावे को लेकर अलग-अलग तरह के लोग रहते हैं, जिसे विविधता के रूप में जाना जाता है। तो ये विविधता होती है बच्चों। अब यहाँ पर है क्रियाकलाप एक, और इसमें है कि कक्षा के पांच साथियों के बारे में लिखो कि किन अलग-अलग विशेषताओं से तुम उन्हें पहचान लेते हो। तो यहाँ जैसे जितेंद्र, जितेंद्र को मैं उसके पहनावे से पहचान लेता हूँ। आकांक्षी है, आकांक्षी को मैं उसकी लंबाई से पहचान लेती हूँ। तपस्या, तपस्या की एक आंख में कमी है। नवीन, नवीन को मैं उसके रंग यानी सांवले रंग से पहचान लेता हूँ। रागिनी है, रागिनी को मैं उसके मोटापे से पहचान लेता हूँ। तो इस तरह से आप अपनी कक्षा के बच्चों को कैसे पहचानते हैं वो लिखना है आपको। आगे यहाँ पर दिया है ख पार्ट कि तुमने देखा कि पांचों बच्चों में समानता तथा असमानता दोनों विशेषताएं थी, जैसे उनके खान पान, धर्म, जाति, पहनावे आदि में। बहुत से तुम्हारे दोस्त तुमसे अलग होंगे। तुम्हें क्या लगता है कि यदि तुम में और तुम्हारे दोस्तों में ये फ़र्क नहीं होता तो क्या होता? तो इसमें हम लिखेंगे, यदि मुझ में और मेरे दोस्तों में ये फ़र्क नहीं होता तो हमें, हम सभी की पहचान नहीं होती। इससे हमें धर्म, जाति, पहनावे, खान पान, रहन सहन का पता नहीं चलता। अब इसी तरह से आगे आ जाता है, इसी का ये ग पार्ट है यहाँ पर कि कभी-कभी ये भिन्नताएं भी हमारे जीवन के लिए फ़ायदेमंद होती है। जैसे तुम अपने अलग-अलग साथियों से अलग-अलग बातें सीखते हो, किसी से त्योहार के बारे में, किसी से उसकी भाषा के बारे में। यदि ऐसा नहीं होता तो क्या तुम्हारे विकास पर असर पड़ता? सोचो और लिखो।
तो इसमें हम लिखेंगे, यदि ये भिन्नताएँ नहीं होती तो हमें जाति धर्म का पता नहीं चलता, दूसरे धर्म के रीति रिवाजों का, त्योहारों का, रहन सहन का, खान पान का पता नहीं चलता, हम उनकी बात समझ नहीं पाते। आगे इसमें दिया है, अतः ये सब बातें विविधता के पहलू है। भारत भी इसी तरह विविधताओं का देश है, जहाँ विभिन्न भाषाएं बोली जाती हैं, अलग-अलग खान पान त्योहार मनाए जाते हैं, जो हम सभी को एक दूसरे से सीखने में मदद करते हैं। अब आ जाता है क्रियाकलाप दो। नीचे कुछ चित्र दिए जा रहे हैं, तुम इनको देखकर बताओ कि ये किस धर्म से जुड़े हैं। तो यहाँ पर देखिए ये कुछ चित्र है, यहाँ देखो ये मस्जिद का चित्र दिखाया गया है, मुस्लिम धर्म से है। यहाँ पर ये चर्च का चित्र दिखाया गया है, ये ईसाई धर्म से रिलेटेड है। इसी तरह से यहाँ देखिए ये गुरुद्वारा है और ये गुरुद्वारा जो है वो सिख धर्म से रिलेटेड है। यहाँ पर ये मंदिर दिखाया गया है जो हिंदू धर्म से रिलेटेड है। अब यहाँ पर आ जाता है ख पार्ट में, तुम जहाँ रहते हो वहाँ के मौसम और समुद्र के मौसम, समुद्र के पास के मौसम में क्या अंतर है। तो इसमें हम लिखेंगे कि हम जहाँ पर रहते हैं वहाँ के मौसम में कभी ज़्यादा गर्मी, कभी ज़्यादा सर्दी, कभी बारिश होती है। लेकिन समुद्र के पास के मौसम में पानी के कारण वातावरण में आर्द्रता अधिक होती है, जिसके कारण न तो तापमान बढ़ता है और न ही कम होता है। आगे यहाँ क्रियाकलाप तीन दिया है इसमें कि नीचे दिए गए मानचित्र को देखो और बताओ कि। अब यहाँ नीचे दिए गए मानचित्र को देखकर आपको बताना है, क्या बताना है। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये दिया है क, है ना, क पार्ट कौन सा है ये हिस्सा, यहाँ ये देखिए क में ये वाला पूछा है, ये क्या है, ये जम्मू कश्मीर है। और यहाँ पर इसी तरह से ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर ये हिस्सा पूछा है और इसमें लिखा है ख, क्या है ये, ये केरल है। ये पूरा भारत का मानचित्र है, इसमें क पार्ट को जम्मू कश्मीर में दर्शाया गया है और यहाँ ख भाग जो है ये केरल है। अब इसमें यहाँ पर देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिया है कि राज्य क का क्या नाम है और इसकी क्या विशेषता है। तो इसमें कि राज्य का नाम जम्मू कश्मीर है। राज्य क का नाम यहाँ पर आप क लिख सकते हैं, राज्य क का नाम जम्मू कश्मीर है। कश्मीर घाटी में जल की बहुलता है, कई झीलें हैं, मानसूनी हवाएं कभी-कभी घनघोर वर्षा करती हैं, ये दुनिया का स्वर्ग है।
बागवानी, कृषि, पर्यटन ये मुख्य उद्योग हैं। लोग सभी धर्म के, यानी लोग जो है, लोग मिलजुल कर रहते हैं। पहले यहाँ पर आतंकवाद अधिक था, लेकिन अब वातावरण शांत है। आगे यहाँ पर है इसमें ख पार्ट, और इसमें है कि राज्य ख का क्या नाम है और इसकी क्या विशेषता है। तो हमने मानचित्र में देखा था ख जो है केरल राज्य है यहाँ पर, तो इसे लिखेंगे कि राज्य ख का नाम, यहाँ ख लिख देना यहाँ पर, राज्य ख का नाम केरल है। इसकी विशेषताएं निम्नलिखित हैं कि यह भारत के दक्षिणी तट पर स्थित है, मतलब कि कि भारत के दक्षिणी तट पर स्थित केरल एक ऐसा राज्य है जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता, समृद्ध संस्कृति और जीवित परंपराओं के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ कई प्रसिद्ध मंदिर हैं। अब आगे आ जाता है इसका ग पार्ट, और इसमें है इन सब विविधताओं के बावजूद भारत में ऐसी कौन सी बात है जो भारत को एकता में बांधती है। इसमें भारत एक अनोखा राष्ट्र है जिसका निर्माण विविध भाषा, संस्कृति, धर्म के तानों बानों, अहिंसा और न्याय के सिद्धांतों पर आधारित स्वतंत्रता संग्राम तथा सांस्कृतिक विकास के समृद्ध इतिहास द्वारा एकता के सूत्र में बांधकर रखा हुआ है। आगे यहाँ पर आ जाता है घ क्वेश्चन, और इसमें है पिछले पंद्रह बीस वर्षों में तुम्हारे घर में भाषा और भोजन में क्या-क्या परिवर्तन हुए हैं, घर के बुजुर्ग लोगों से पूछकर लिखो। तो इसमें है पिछले पंद्रह बीस वर्षों में हमारे घर में भोजन में ज़्यादा परिवर्तन तो नहीं हुए हैं, लेकिन भोजन में कई परिवर्तन हुए हैं। जैसे अब साधारण पौष्टिक भोजन का स्थान फास्ट फूड ने ले लिया है। लोगों को अब भोजन बनाने में अधिक मेहनत नहीं करनी पड़ती, सब कुछ रेडीमेड मिल जाता है। ये पार्ट बच्चों यहीं पर ख़त्म होता है। नेक्स्ट पार्ट मैं फिर आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में ही लेकर आऊँगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक भी करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।